नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों आज हम यहाँ पे शुरू करने वाले हैं indian history का कोर्स, जिसमें हम यहाँ पे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको कंप्लीट कोर्स दोस्तों कराएंगे। यहाँ पे indian history का आज ये लेक्चर वन है, जिसमें हम यहाँ पे चर्चा करेंगे सैंधव सभ्यता, सिंधु सभ्यता यानी हड़प्पा संस्कृति के बारे में। काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों ये होने वाला है। और साथ ही साथ आपको बता दें, इससे पहले हम आपको Indian Polity का कोर्स हमने शुरू किया था और अधिकांश जो आपका सिलेबस है Indian Polity का वो समाप्त हो चुका है। कुछ अभ्यर्थियों के ये भी कमेंट आ रहे थे कि सर Indian Polity के सारे आर्टिकल कराए जाएं। तो आपको बता दें जो महत्वपूर्ण टॉपिक थे वो तो मैंने आपको पहले ही करा दिए हैं। बीच बीच में अभी आते रहेंगी Indian Polity की कुछ वीडियो जो बची हुई हैं, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सारा सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट मिलेगा। तो शुरुआत दोस्तों आज indian history के कोर्स से करते हैं और indian history का लेक्चर वन, जिसमें हम यहाँ पे सिंधु सभ्यता के बारे में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का लेक्चर शुरू करते हैं। दोस्तों सिंधु सभ्यता या जिसको हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। अब देखो इसको सिंधु सभ्यता इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि सिंधु नदी के तट पर, सिंधु नदी के तट पर इसके स्थल मिलने के कारण इसको क्या कहा जाता है, सिंधु सभ्यता के नाम से जाना जाता है। ये आप यहाँ पे देख सकते हो, ये है यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये जो नदी आ रही है, ये नदी है, ये कौन सी नदी है, सिंधु नदी है। तो सिंधु नदी के तट पर पाए जाने के कारण दोस्तों इस सभ्यता को कहा गया है सिंधु सभ्यता। और अब इसका नाम हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है इसको, या हड़प्पा सभ्यता इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि सिंधु सभ्यता का जो प्रथम नगर खोजा गया उसका नाम क्या था, हड़प्पा। हड़प्पा की खोज सर्वप्रथम 1921 में दयाराम साहनी द्वारा की गई थी। और सिंधु सभ्यता का प्रथम स्थल जो कि हड़प्पा है, तो सिंधु सभ्यता का ये प्रथम स्थल था जो ये खोजा गया था, तो इसलिए प्रथम स्थल के नाम से यानी हड़प्पा के नाम से इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पा संस्कृति भी कहा जाता है। अब हम दोस्तों यहाँ पे सिंधु सभ्यता के भौगोलिक विस्तार के बारे में चर्चा करते हैं, किन किन देशों में ये विस्तारित है सिंधु सभ्यता। तो मुख्यतः तीन देशों में, भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता देखने को मिलती है। सिंधु सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल, देखो यहाँ पे आप डायरेक्शन तो जानते होंगे, ये आपका पूर्व हो गया, ये पश्चिम, ये उत्तर और ये दक्षिण। तो सबसे पूर्वी बिंदु ये है यहाँ पे आलमगीरपुर। ये आलमगीरपुर कहाँ है आपका, उत्तर प्रदेश में है। पूर्वी बिंदु कहाँ है, उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर है। और सिंधु सभ्यता का जो सबसे पश्चिमी बिंदु है वो है यहाँ पे सुतकांगेडोर। ये कहाँ है आपका, ये आपका पाकिस्तान में है।
उसके बाद अगर हम उत्तर की बात करें तो उत्तर में यहाँ पे जम्मू कश्मीर के, ठीक है, जम्मू कश्मीर में यहाँ पे मांडा, जो मांडा स्थल है ये सबसे उत्तरतम स्थल है सिंधु सभ्यता का। और सिंधु सभ्यता का सबसे दक्षिणतम स्थल कौन सा है दोस्तों? तो वो है दैमाबाद। दैमाबाद कहाँ पे? यहाँ पे, यहाँ पे आपका महाराष्ट्र में है। इसको आप जूम करके भी देख सकते हैं थोड़ा। ये देखो, ये यहाँ पे मांडा है, सबसे उत्तरतम स्थल। दक्षिणतम स्थल है जो सिंधु सभ्यता का दैमाबाद, ये महाराष्ट्र में है। पूर्वी स्थल है आलमगीरपुर, सबसे पूर्वी स्थल ये है उत्तर प्रदेश में है। और दक्षिणतम जो स्थल है वो है आपका, सॉरी पश्चिमतम, ठीक है, ये पश्चिमी स्थल है वो है आपका सुतकांगेडोर, जो कि पाकिस्तान में स्थित है। तो पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि बताइए कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है, पश्चिमी स्थल कौन सा है, उत्तरतम स्थल कौन सा है या दक्षिणतम स्थल कौन सा है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे, कई बार इन स्थलों की नदियों के बारे में जाना जाता है कि ये स्थल कौन-कौन सी नदी के किनारे स्थित हैं। अगर हम बात करें इसके पूर्वी बिंदु की, जो ये आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है, तो आलमगीरपुर किस नदी के किनारे स्थित है? यह है दोस्तों हिडन नदी, हिडन नदी। अब इस हिडन नदी को आपने ब्रैकेट में यमुना नदी भी लिखना है, क्योंकि ये यमुना नदी की सहायक नदी है। तो कई बार अगर हिडन नहीं नदी नहीं पूछा जाता है तो आपको क्या करना है, वहां पे यमुना नदी जरूर ऑप्शन में होगा। तो जो पूर्वी बिंदु है आलमगीरपुर, वो कौन सी नदी के तट पर स्थित है? हिडन नदी के तट पर। उसके बाद जो इसका पश्चिमी बिंदु है उसका नाम क्या है? सुतकांगेडोर। यह है यहाँ पे पश्चिमी बिंदु सुतकांगेडोर पाकिस्तान में है और ये किस नदी के तट पर स्थित है? दास्क नदी, दास्क नदी के तट पर। उसके बाद उत्तरतम बिंदु है जो जम्मू कश्मीर में मांडा, ये किस नदी पर है? ये किस नदी के तट पर है? तो चिनाब नदी के तट पर। और उसके बाद जो दक्षिणतम बिंदु है दैमाबाद, ये किस नदी के तट पर है? तो ये आपका प्रवरा नदी, प्रवरा नदी। और आप ब्रैकेट में गोदावरी नदी भी लिखिए, ठीक है, गोदावरी। तो दोस्तों यहां से कई बार एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। पूर्व बिंदु कौन है? आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में हिडन नदी के तट पर स्थित है। पश्चिमी स्थल है सुतकांगेडोर, दास्क नदी के तट पर है और ये आपका पाकिस्तान में स्थित है, बलूचिस्तान में। उत्तरतम स्थल है मांडा, जो कि जम्मू कश्मीर में है, चिनाब नदी के तट पर स्थित। और दक्षिणतम बिंदु मिला है, जो दक्षिणतम स्थल है वो है दैमाबाद, जो कि प्रवरा नदी के तट पर स्थित है और यह महाराष्ट्र में स्थित है। तो दोस्तों भौगोलिक विस्तार आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि किस प्रकार से यहाँ पे भौगोलिक विस्तार देखने को मिलता है सैंधव सभ्यता का। अब यहाँ पे अगर हम इसके आकार की बात करें तो ये देखो यहाँ पे इस प्रकार से इसका आकार बन रहा है ना, इस प्रकार से, यानी अगर हम बात करें तो इस प्रकार से इसका आकार देखने को मिल रहा है।
इस प्रकार से। यानी सैंधव सभ्यता का आकार कैसा है या क्या है, तो वह है आपका त्रिभुजाकार। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों बन सकता है, त्रिभुजाकार यहाँ पे आकार देखने को मिलता है सैंधव सभ्यता का। अब हम दोस्तों यहाँ पे देखो भौगोलिक विस्तार मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा दिया है, यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हम बढ़ते हैं इसके इतिहास की ओर। दोस्तों सैंधव सभ्यता के इतिहास की बात अगर की जाए तो सर्वप्रथम सिंधु घाटी सभ्यता या सैंधव सभ्यता के बारे में जानकारी दी गई है चार्ल्स मेसन द्वारा। चार्ल्स मेसन की एक पत्रिका 1826 में इन्होंने इसकी जानकारी दी। 1826 में इनकी एक पत्रिका है नैरेटिव ऑफ जर्नी। इन्हों, इन्होंने चार्ल्स मेसन ने नैरेटिव ऑफ जर्नी में सर्वप्रथम सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानकारी दी है। उसके बाद दोस्तों दो बंधु थे यहाँ पे, बर्टन बंधु। एक का नाम था यहाँ पे जॉन बर्टन और दूसरे का नाम था विलियम बर्टन। तो ये जो बर्टन बंधु थे इनके नेतृत्व में 1856 में, बर्टन बंधु के नेतृत्व में 1856 में कराची से लाहौर, कराची से लाहौर तक इनके नेतृत्व में रेल लाइन बिछाई जा रही थी। अब जब ये रेल लाइन बिछा रहे हैं तो ये यहाँ पे जब खुदाई करते हैं इस बीच, तो यहाँ पे ईंटें निकलती है। तो सर्वप्रथम और बाद में पता चलता है कि जहां से इनको ईंट प्राप्त हुई है वो कौन सा नगर था, तो वो था हड़प्पा। तो हड़प्पा से पहली बार ईंट निकाली गई किसके द्वारा, बर्टन बंधु के द्वारा। बर्टन बंधु को भी पता नहीं था कि हड़प्पा नगर है, क्योंकि हड़प्पा नगर की खोज तो 1921 में होती है, किसके द्वारा, दयाराम साहनी के द्वारा। लेकिन पहली बार ईंट वहां से कब निकाली गई थी, बर्टन बंधु के द्वारा 1856 में। उसके बाद दोस्तों जॉन मार्शल, जो कि बनते हैं भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक, जॉन मार्शल बनते हैं। और जॉन मार्शल के निर्देश पर राय बहादुर दयाराम साहनी द्वारा हड़प्पा की खुदाई की जाती है 1921 में, 1921 में। और साथ ही साथ 1922 में हड़प्पा सभ्यता का जो दूसरा प्रमुख शहर है, प्रमुख नगर है मोहनजोदड़ो, उसकी खुदाई किसके द्वारा की जाती है, रखलदास बनर्जी द्वारा। 1921 में हड़प्पा शहर की खुदाई दयाराम साहनी द्वारा की जाती है। मोहनजोदड़ो की जो खुदाई की जाती है 1922 में, वो किसके द्वारा की जाती है, रखलदास बनर्जी द्वारा। अभी हम हड़प्पा सभ्यता के सभी स्थलों के बारे में डिटेल्स में जानेंगे, किसके द्वारा वो खोजे गए थे, कब खोजे गए थे और वहाँ से प्रमुख जो साक्ष्य प्राप्त हुए थे, क्योंकि अधिकांशतः क्वेश्चन वहीं से पूछे जाते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पे पहले काल निर्धारण की बात की जाए। काल निर्धारण पे बहुत सारे यहाँ पे अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग मत दिए हैं, लेकिन सबसे विश्वसनीय मत कौन सा है वो मैं आपको बताऊंगा। तो हड़प्पा सभ्यता किस काल की है या किस वर्ष की है, ये किस तिथि की है, तो जॉन मार्शल जिन्होंने जो कि क्या थे, महान दे सकते हैं भारतीय पुरातत्व विभाग के, जिनके निर्देश पर दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खुदाई, सॉरी हड़प्पा शहर की खुदाई की थी। तो जॉन मार्शल के अनुसार दोस्तों जो ये सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता है, इसका जो काल है ये 3250 ईसा पूर्व से लेकर 2750 ईसा पूर्व तक की सभ्यता है, यानी इस बीच ये सभ्यता देखने को मिलती है। लेकिन रेडियो कार्बन सी चौदह, रेडियो कार्बन चौदह यानी सी चौदह पद्धति के माध्यम से, देखो कार्बन चौदह पद्धति क्या है, तो इसके माध्यम से जो कोई पुरातात्विक जीव है जो दब गए हैं जमीन के अंतर्गत, उनकी आयु का निर्धारण किया जाता है। तो उस समय के जो साक्ष्य हैं जो दबे हुए हैं जमीन के नीचे, जब उनको खोजा गया तो फिर कार्बन चौदह के माध्यम से उनकी जब आयु का निर्धारण किया गया, जिससे यह पता चला कि यह सभ्यता तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक की है। इतनी पुरानी सभ्यता है दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता। तो ये सबसे विश्वसनीय माना जाता है, इसलिए मैंने विशेष तौर पर ये यहाँ पे मेंशन किया है। तो रेडियो कार्बन चौदह या सी चौदह पद्धति के माध्यम से ये जानकारी मिलती है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल है, जो तिथि है, वो तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक की है और सबसे विश्वसनीय भी यही मानी जाती है। और एग्जाम में अगर आपको सही आंसर करना है तो वैसे अगर ये पूछा गया तो अगर ये पूछा जाता है कि जॉन मार्शल के अनुसार क्या है या किसी अन्य के अनुसार, तो वैसे अधिकांशतः यही पूछा जाता है। ऑप्शन में वहाँ पे आपको ये देखने को मिल जाएगा, क्योंकि सबसे विश्वसनीय क्या है, कार्बन चौदह पद्धति ही देखने को मिलती है। अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे, और जहां से महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं, यानी सिंधु घाटी सभ्यता से जो अधिकांशतः क्वेश्चन बनते हैं वो साक्ष्य पर बनते हैं। बताइए कि चूड़ियों के साक्ष्य कहाँ मिले, या युगल समाधान के साक्ष्य कहाँ मिले, या सर्वप्रथम चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले। इस प्रकार के क्वेश्चन अधिकांशतः बनते हैं सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित। तो सारे दोस्तों हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं, आपका कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन नहीं छूट सकता है। तो हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थलों की बात करते हैं। सबसे पहले हड़प्पा सभ्यता में या सिंधु घाटी सभ्यता में किस किस स्थल की खोज हुई, हड़प्पा की, इसलिए इस सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है। हड़प्पा के जो उत्खनन करता है वो है राय बहादुर दयाराम साहनी। इन्होंने 1921 में इस स्थल की खुदाई की थी। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, नदी आपको जरूर नोट करनी है। हड़प्पा जो स्थल है वो किस नदी के तट पर स्थित है, तो रावी नदी के तट पर। और वर्तमान क्षेत्र ये कहाँ है, तो यह आपका मोंटगोमरी जिला पाकिस्तान में हड़प्पा स्थल स्थित है। अगर हम बात करें प्राप्त साक्ष्यों की, तो इसमें जो साक्ष्य प्राप्त हुई, एक तो कुम्हार का चाक प्राप्त हुआ। जब कुम्हार का चाक प्राप्त हुआ तो इसका मतलब देखो कुम्हार क्या होते हैं, ये श्रमिक होते हैं, और यहाँ पे इनका आवास यानी श्रम आवास भी देखने को मिलता है। अब जो श्रम आवास है, तो श्रम आवास के जो लोग हैं, मतलब जो श्रमिक हैं, उनको अन्न तो चाहिए खाने के लिए, तो यहाँ पे एक अन्नागार भी देखने को मिलता है।
अन्नागार और यहाँ पे एक मातृका देवी की मूर्ति भी देखने को मिलती है, जिससे साबित होता है कि जो ये सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे ये क्या थे, मातृसत्तात्मक। एक तो होती है पितृसत्तात्मक, पितृसत्तात्मक वो जो सभ्यता थी वो थी वैदिक सभ्यता, जबकि मातृसत्तात्मक सभ्यता कौन थी दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता, जो कि मातृसत्तात्मक थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये आपको नोट करना होगा। तो मातृका देवी की मूर्ति भी कहाँ से प्राप्त होती है, हड़प्पा से प्राप्त होती है। ओखली कहाँ से प्राप्त होती है, ये भी हड़प्पा से प्राप्त होती है। एक श्रृंगिया जानवर, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ये मैंने इमेज यहाँ पे लगा रखी है, इस प्रकार की मुहरें देखने को मिलती है। ये एक सींग है इस जानवर का, ये देख रहे हैं ना आप, ये है। तो एक श्रृंगी जानवर की जो मूर्ति देखने को मिलती है वो कहाँ से मिलती है, तो हड़प्पा से मिलती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये बनता है। हड़प्पा सभ्यता की कई मुहरों में ये एक श्रृंगिया जानवर देखने को मिलता है और साथ ही साथ हड़प्पा में कब्रिस्तान भी देखने को मिलता है, जिससे यह साबित होता है कि यहाँ पे शवों को दफनाया जाता था, दफनाया, ठीक है, क्योंकि कब्रिस्तान यहाँ पे मिलता है। R S thirty seven, R S thirty seven ये यहाँ पे कब्रिस्तान देखने को मिलता है। यहाँ पे आर एस थर्टी सेवन का मतलब है कि थर्टी सेवन जो कब्रिस्तान है वो आर आकार के थे और कुछ यहाँ पे एच आकार के थे। ये आकार है, ठीक है, आर आकार के और एच आकार के कब्रिस्तान कहाँ देखने को मिलते हैं, इसलिए इसको आर एस थर्टी सेवन कहा जाता है। ये देखने को मिला था हड़प्पा में। तो हड़प्पा के प्रमुख साक्ष्य प्राप्त जो साक्ष्य हैं, प्रमुख कुम्हार का चाक, श्रम आवास, अन्नागार, मातृका देवी की मूर्ति, ओखली, एक श्रृंगिया जानवर और कब्रिस्तान कहाँ पे देखने को मिलता है, हड़प्पा से ये सारे साक्ष्य यहाँ पे प्राप्त होते हैं। दूसरा जो स्थल है दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का या सिंधु घाटी सभ्यता का, वो है मोहनजोदड़ो। देखो मोहनजोदारो मूवी आपने देखी होगी, अगर आपने मोहनजोदारो मूवी देखी है ऋतिक रोशन की, तो उस मूवी के कुछ यहाँ पे मैं आपको पॉइंट बताऊंगा जिससे आपको मोहनजोदड़ो के अधिकांशतः साक्ष्य ऐसे ही याद हो जाएंगे। देखो मोहनजोदड़ो के जो उत्खनन करता है वो है रखलदास बनर्जी। 1922 में इन्होंने मोहनजोदड़ो की खुदाई की थी। अब मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर है, तो सिंधु नदी के तट पर है। मूवी में भी ये दिखाया गया है। वर्तमान क्षेत्र है लारकाना ध्यान, ठीक है, और ये कहाँ है आपका लारकाना जिला, लारकाना जिला जो कि आपका कहाँ है, पाकिस्तान में है। अब देखो प्रमुख साक्ष्य क्या है, एक तो मृतकों का टीला यहाँ पे देखने को मिलता है, यानी यहाँ पे बहुत सारे मृतक थे और इनसे एक टीला बन चुका था। तो मृतकों का टीला कहाँ देखने को मिलता है, मोहनजोदड़ो में। मृतकों का टीला हुआ क्यों था, क्योंकि एक साथ इतने लोग मरे क्यों? तो कुछ इतिहासकार कह, कहते हैं कि यहाँ पे अचानक युद्ध हुआ था, लेकिन ये तो शांतिप्रिय लोग थे। जो सिंधु घाटी सभ्यता है दोस्तों वो शांतिप्रिय लोग थे।
दूसरा इतिहासकार ये भी कहते हैं कि यहाँ पे यदि कोई ऐसी महामारी आई होगी जिसके कारण यहाँ पे क्या हुआ, एकदम से इतने सारे यहाँ पे मृतक मिलते हैं, मृतकों का टीला देखने को मिलता है। तो अलग-अलग इतिहासकारों के अलग-अलग मत हैं, खैर वो अलग बात है। क्वेश्चन किस प्रकार से बनता है वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। क्वेश्चन आएगा कि मृतकों का टीला सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से स्थल से प्राप्त होता है, आपका आंसर आ जाएगा मोहनजोदड़ो। उसके बाद पुरोहित आवास, देखो आपने मोहनजोदड़ो मूवी देखी होगी ऋतिक रोशन की, उसमें एक पुजारी होता है, ठीक है, होता है ना उसमें एक पुजारी देख, देखने को मिलता है उस मूवी में। तो पुजारी से संबंधित यानी पूजा से संबंधित यहाँ पे कुछ स्थल देखने को मिलता है। तो पुरोहित आवास कहाँ देखने को मिलता है, मोहनजोदड़ो में देखने को मिलता है। अब पुरोहित जब होंगे तो वहाँ पे क्या होगा, पुरोहित वो बिल्कुल स्नान करके मंदिर में जाते हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो इसलिए यहाँ पे एक विशाल स्नानागार देखने को मिलता है। यह यहाँ पे इस प्रकार से विशाल स्नानागार है, ठीक है, ये है यहाँ पे। जैसे आजकल स्विमिंग पूल देखने को मिलते हैं तो वैसे यहाँ पे ये विशाल स्नानागार कहाँ, कहाँ से इसका साक्ष्य प्राप्त होता है, तो मोहनजोदड़ो से। अब विशाल स्नानागार के बाद पुरोहित कहाँ जाएंगे, भोजन लेने जाएंगे, भोजन करने जाएंगे, तो अन्नागार भी यहाँ पे देखने को मिलता है। देखो अन्नागार का साक्ष्य आपको हड़प्पा से भी मिलता है और मोहनजोदड़ो से भी मिलता है। अन्नागार का मतलब होता है दोस्तों अन्न यानी भोजन को रखने के लिए जो एक क्या होता है, भंडार होता है, अन्न भंडार आप इसको कहते हैं या अन्नागार इसको कहा जाता है। तो अन्नागार का साक्ष्य भी मोहनजोदड़ो से भी प्राप्त होता है। उसके बाद दोस्तों सूती वस्त्र, कपास, देखो सूती वस्त्र, ठीक है, तो सूती वस्त्र ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि कपास या सूती वस्त्र के सर्वप्रथम साक्ष्य किस सभ्यता से मिले, तो सिंधु घाटी सभ्यता से। और सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से सूती वस्त्रों के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, तो मोहनजोदड़ो से। उसके बाद यहाँ पे एक पशुपति मोहर भी देखने को मिलती है। पशुपति किसे कहा जाता है, शिव को कहा जाता है, तो पशुपति मोहर भी यहाँ पे देखने को मिलती है मोहनजोदड़ो से। उसके बाद यहाँ पे एक नर्तकी की कांस्य मूर्ति प्राप्त होती है, एक महिला नृत्य करती हुई यहाँ पे दिखाई गई है। तो यहाँ से तो नर्तकी की कांस्य मूर्ति प्राप्त होती है, जबकि हड़प्पा से क्या प्राप्त होती है, मातृका देवी की मूर्ति। ये दोनों आपको विशेष तौर पर इस प्रकार से आप नोट कर सकते हैं। तो दोस्तों मोहनजोदड़ो से ये कुछ प्रमुख साक्ष्य मिले, एक बार में दोबारा यहाँ पे रिवीजन कर लेते हैं। मृतकों का टीला, पुरोहित आवास, पुरोहित स्नान करेगा तो विशाल स्नानागार भी इसमें देखने को मिलता है। फिर पुरोहित क्या करेगा, अन्न ग्रहण करेगा तो अन्नागार भी यहाँ पे देखने को मिलता है। सूती वस्त्र देखने को मिलते हैं। पशुपति मोहर यानी पशुपति यानी शिव की मोहर यहाँ पे देखने को मिलती है और नर्तकों की नर्तकी की कांस्य मूर्ति यहाँ पे देखने को मिलती है। ये नर्तकी है यहाँ पे, इसको आप सही कर दीजिए, एक महिला नृत्य करती हुई इस मूर्ति में दिखाई गई है।
उसके बाद जो तीसरा स्थल है वो है आपका चन्हुदड़ो। चन्हुदड़ो में आपको एक विशेष तौर पर एक चीज़ नोट करनी होगी, ये एक औद्योगिक नगर है, औद्योगिक नगर। इसके उत्खनन करता है नानी गोपाल मजूमदार और ये किस नदी के तट पर स्थित है? सिंधु नदी के तट पर है चन्हुदड़ो। यानी ये कहाँ है? ये वर्तमान में पाकिस्तान में है, सिंध पाकिस्तान में स्थित है चन्हुदड़ो। अब देखो चन्हुदड़ो स्थल जो ये सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख स्थल है चन्हुदड़ो, ये एक औद्योगिक नगर हो, हुआ करता था और यहाँ से जो प्रमुख साक्ष्य मिलते हैं, एक तो मनके बनाने का कारखाना है। कारखाना कहाँ मिलता है? जहाँ पे क्या होगा, उद्योग होंगे, तो इसलिए इसको कहा जाता है औद्योगिक नगर। तो मनके यानी मोती बनाने का कारखाना मिलता है। स्याही की दवात, ठीक है, स्याही की दवात यहाँ पे मिलती है, साक्ष्य, स्याही की दवात के साक्ष्य। उसके बाद लिपस्टिक, यहाँ पे महिला संबंधी साक्ष्य अधिकांशतः प्राप्त होते हैं। महिलाओं से संबंधित जो भी उनका साजो सामान होता है, लिपस्टिक हो गया, हाथी का खिलौना, काजल हो गया, कंघा और पाउडर। और दोस्तों यहाँ पे सबसे विशेष बात कि यहाँ पे कुत्ते और बिल्ली के पैर के निशान भी देखने को मिलते हैं। यहाँ पे दिखाया गया है, इन निशानों में देखने को मिलता है कि कुत्ता बिल्ली का पीछा कर रहा था, ठीक है, यहाँ पे कुत्ता है और यहाँ पे बिल्ली है और उनके पैरों के निशान के यहाँ पे साक्ष्य मिलते हैं चन्हुदड़ो से। तो ये तो प्रमुख साक्ष्य थे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो चन्हुदड़ो स्थल की, ये दुर्ग रहित स्थल था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कई बार, दुर्ग रहित स्थल। देखो जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वहां के अधिकांशतः आपने देखा होगा जो शहर थे वहां पक्के ईंटों के मकान बने हुए थे। प्रत्येक जो स्थल था, प्रत्येक जो नगरीय व्यवस्था थी वो चारों ओर क्या थे, उसमें दुर्ग थे। लेकिन उनमें से एक स्थल दोस्तों चन्हुदड़ो है जहां पे दुर्ग रहित है। ये दुर्ग का मतलब ये देखो ये शहर है और इसके चारों ओर क्या है, दुर्ग बना हुआ है इसकी सुरक्षा हेतु। लेकिन चन्हुदड़ो ऐसा शहर है सिंधु घाटी सभ्यता का है जहां पे दुर्ग नहीं देखने को मिलता है, यानी ये दुर्ग रहित स्थल है सिंधु सभ्यता का। इसका कारण यह था कि एक तो ये औद्योगिक नगर था। अब जब ये औद्योगिक नगर था तो यहाँ पे व्यापार अधिक देखने को मिलता था, इसलिए यहाँ पे दुर्ग नहीं बनाए गए थे, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पे व्यापार करने आते थे। जब इतने सारे लोग आएंगे और यहाँ पे दुर्ग बनाया गया है तो वो कौन सी दिशा से आएंगे, एक दिशा से अगर जाएंगे यहाँ से तो भीड़ हो जाएगी। तो इसलिए दोस्तों चन्हुदड़ो को दुर्ग रहित तो बनाया गया था, ऐसा इतिहासकार मानते हैं। तो इस प्रकार से आप इसको नोट कर सकते हैं। सिंधु सभ्यता का ऐसा स्थल जो कि दुर्ग रहित स्थल था, सही आंसर आपका आ जाएगा चन्हुदड़ो। तो दोस्तों अभी तक हमने आपको हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और चन्हुदड़ो के बारे में बता दिया है। वहां से जो प्रमुख साक्ष्य देखने को मिलते हैं वो सारे हमने कवर कर लिए हैं।
नेक्स्ट जो स्थल आता है दोस्तों वो है लोथल। लोथल कहाँ है? गुजरात में है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि लोथल किस नदी के तट पर स्थित है? तो भोगवा नदी के तट पर स्थित है लोथल। इसके उत्खननकर्ता कौन है? तो रंगनाथ राव। और वर्तमान स्थल कहाँ है? ये अहमदाबाद गुजरात में है। सर्वाधिक जो साक्ष्य देखने को मिलते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के, वो यहीं से प्राप्त होते हैं। अब कौन कौन से वो साक्ष्य हैं? तो देखो यहाँ पे एक तो गोदीबाड़ा, गोदीबाड़ा ये एक बंदरगाह था दोस्तों, ठीक है। तो गोदीबाड़ा बंदरगाह कौन से स्थल से प्राप्त होता है? तो लोथल से ये प्राप्त होता है। घोड़े की मृणमूर्ति यहाँ से प्राप्त होती है। बाट, ठीक है, बाट देखो, बाट क्या होता है? एक माप तोल का पैमाना होता है। और यहाँ पे जो सबसे न्यूनतम बाट देखने को मिलता है वो मिलता है 16 केजी का। 16 केजी का बाट, बाट जो कि सबसे न्यूनतम था, सबसे हल्का बाट जिसको कहते हैं। तो माप तोल का पैमाना बाट, इसका साक्ष्य भी कहाँ से प्राप्त होता है? लोथल से प्राप्त होता है। चौथा यहाँ पे चावल और बाजरे का साक्ष्य, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। चावल और बाजरे का साक्ष्य ये कहाँ से मिलता है? तो ये भी आपका लोथल से प्राप्त होता है। उसके बाद मनके बनाने का कारखाना, ये भी लोथल से ये भी प्राप्त होता है। और छठा यहाँ पे युगल समाधान, तो देखो ये हो गया और ये हो गया, ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक बंदरगाह, ये तीन क्वेश्चन दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। युगल समाधान यानी युगल का मतलब यहाँ पे देखो, समाधान का मतलब होता है शवों को दफनाने की जो प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो यहाँ पे युगल में यानी कपल्स में यहाँ पे दो लोगों को एक साथ दफनाया गया है, इस प्रकार से यहाँ पे जो समाधान देखने को मिले हैं, तो यहाँ पे युगल समाधान देखने को मिले हैं कहाँ से? लोथल से। यानी यहाँ पे जो दफनाने की प्रक्रिया थी वो युगल सवा, युगल यानी दो लोगों को साथ में दफना दफनाए जाने की प्रक्रिया देखने को मिलती है। और ऐसा भी कहा जाता है कि या तो ये यहाँ पे सती प्रथा रही होगी, यानी अगर किसी का किसी के पति की डेथ हो गई, उसको दफनाया गया है, तो साथ ही में उसकी पत्नी को भी यहाँ पे दफनाया गया होगा, या जो भी कुल की ये समाधान की जो प्रक्रिया होती होगी उस समय वो की गई होगी। तो इसलिए यहाँ पे युगल समाधान देखने को मिलते हैं, जो कि सती प्रथा का एक प्रतीक माना जाता है। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है कि सती प्रथा का प्रतीक वो कहाँ से मिला, या सती प्रथा के प्रतीक का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ, तो लोथल से प्राप्त हुआ, क्योंकि यहाँ पे युगल समाधान देखने को मिलता है। उसके बाद पंचतंत्र की चालाक लोमड़ी के साक्ष्य। पंचतंत्र की कहानी में आपने चालाक लोमड़ी की कहानी के बारे में पढ़ा होगा। एक यहाँ पे पक्षी बैठा रहता ऊपर, उसके मुंह में क्या होती है, एक रोटी होती है, और यहाँ पे लोमड़ी आती है। तो लोमड़ी क्या करती है, उसको मुंह खोलने के लिए कहती है, ऐसी कुछ एक कहानी थी। और जब ये मुंह खोलता है तो इसकी रोटी नीचे गिर जाती है और लोमड़ी उस रोटी को लेकर चली जाती है। ये बेचारा मेहनत करके फिर वह भूखा रह जाता है। तो इसके साक्ष्य दोस्तों ये कहाँ से प्राप्त होते हैं? ये भी प्राप्त होते हैं लोथल से। वहाँ पे भी एक साक्ष्य इस प्रकार का देखने को मिलता है, पंचतंत्र की चालाक लोमड़ी का साक्ष्य। उसके बाद दोस्तों मैं एक और विशेष पॉइंट यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा। जो लोथल स्थल था हड़प्पा कालीन या सिंधु घाटी सभ्यता का, ये एक अकेला ऐसा स्थल था जिसकी जो सड़कें, जो दरवाजे खुलते थे। मान देखो ये मकान है, ये मकान है और ये इनके दरवाजे हैं और ये मुख्य सड़क है, तो इनके दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। अब मुख्य सड़क की ओर खुलने का कारण ये था यहाँ पे, क्योंकि ये एक व्यापारिक नगर या औद्योगिक नगर हुआ करता था। यहाँ पे व्यापार बहुत होता था। यहाँ पे देखो बंदरगाह भी देखने को मिलता है, यानी विदेशी व्यापार भी यहाँ पे अधिक देखने को मिलता था। तो यहाँ पे जो मुख्य गाड़ियाँ, यानी जैसे कोई गाड़ी आ गई है तो गाड़ी से सामान अंदर ले जाने के लिए तो यहाँ से अगर दरवाज़ा होगा तो एकदम से वो घर में पहुँच जाएगा। तो इसलिए लोथल ऐसा शहर था जहाँ के मकानों के जो दरवाजे थे वो मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। नहीं तो अधिकांशतः जो यहाँ पे स्थल देखने को मिलते हैं सिंधु घाटी सभ्यता में, तो वहाँ पे जो मकान थे वो जो उनके दरवाजे खुलते थे वो मुख्य सड़क पर नहीं खुलते थे, बल्कि उसके विपरीत या अदर साइड खुलते, यहाँ खुल सकता था या यहाँ, क्योंकि मुख्य सड़क पर इसलिए नहीं खुलते थे क्योंकि देखो काफ़ी विकसित सभ्यता ये मानी जाती है और आ, मतलब कुल मिला के छोटी छोटी गलियों में खुलते थे, छोटी छोटी गलियों में ये दरवाजे खुलते थे, मुख्य सड़क की ओर इन घरों के दरवाजे नहीं खुलते थे। एक लोथल अकेला ऐसा स्थल है यहाँ पे जहाँ पर घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है कि ऐसा कौन सा स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का जहाँ की जहाँ के घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते हैं, तो वो है आपका लोथल। तो लोथल में जो प्रमुख साक्ष्य प्राप्त हुए वो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का वह है आपका रंगपुर। रंगपुर इसकी खोज करता है एस के राव, और ये कौन सी नदी के तट पर स्थित है? भादर नदी के तट पर। वर्तमान में अगर बात की जाए तो ये भी आपका अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। अब देखो यहाँ पे दो प्रमुख साक्ष्य देखने को मिलते हैं। नंबर वन है धान की भूसी और नंबर टू है कच्ची ईंट का दुर्ग। वैसे अधिकांशतः जो मकान थे सिंधु घाटी सभ्यता के वो पक्की ईंट के बने होते थे, लेकिन देखो यहाँ पे रंगपुर ऐसा स्थल है यहाँ पे जहाँ पे कच्ची ईंट का दुर्ग देखने को मिलता है। तो एग्जाम में बन सकता है कच्ची ईंट का दुर्ग कहाँ से प्राप्त होता है, इसका साक्ष्य रंगपुर से। धान की भूसी का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है, तो ये भी आपका रंगपुर से प्राप्त होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये बन सकता है।
अब बात करते हैं नेक्स्ट स्थल की, ये है आपका कालीबंगा। कालीबंगा जिसकी खोज अमलानंद घोष द्वारा की गई और ये कौन सी नदी के तट पर है? घग्गर नदी। वर्तमान में अगर बात की जाए तो हनुमानगढ़, ठीक है, हनुमानगढ़ राजस्थान में स्थित है आपका कालीबंगा। अब देखो कालीबंगा से कौन कौन से साक्ष्य प्राप्त हुए, तो एक तो यहाँ पे जुते हुए खेत, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? कालीबंगा से। दूसरा जो साक्ष्य है वो है ऊंट व बैल के साक्ष्य। तीसरा है कुएं के साक्ष्य। देखो यह है यहाँ पे कुआं, तो कुएं के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए दोस्तों? तो ये हुई है कालीबंगा से। चौथा यहाँ पे चूड़ियों के साक्ष्य, ये भी आपका, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो चूड़ियों के साक्ष्य यानी चूड़ियों का कारखाना कहाँ था? तो वो था आपका कालीबंगा। चूड़ियों के साक्ष्य कहाँ से देखने को मिलते हैं? कालीबंगा से देखने को मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पे भूकंप के साक्ष्य भी देखने को मिलते हैं। भूकंप के साक्ष्य ये भी आपका कालीबंगा से देखने को मिलते हैं। तो देखो दोस्तों, एक तो यहाँ पे देखो ये सारे लगभग इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कालीबंगा एक इंपॉर्टेंट स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का, और इसके संबंध में कई बार एग्जाम में ये सारे इंपॉर्टेंट आपको नोट करने हैं। जुते हुए खेत, ऊँट और बैल के साक्ष्य, कुएं के साक्ष्य, चूड़ियों के साक्ष्य और भूकंप के साक्ष्य, ये कहाँ से, ये साक्ष्य सब कहाँ से प्राप्त होते हैं? कालीबंगा से प्राप्त होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो स्थल है वो है बनावली। बनावली या इसको बनवाली भी कहते हैं, और इसकी खोज रविंदर सिंह बिष्ट द्वारा की गई। ये कौन सी नदी के तट पर स्थित है? सरस्वती नदी के तट पर है बनावली स्थल, और वर्तमान में हिसार हरियाणा में स्थित है। अब देखते हैं बनावली से यहाँ पे कौन कौन से साक्ष्य देखने को मिलते हैं। तो एक तो यहाँ पे टेराकोटा, टेराकोटा क्या होती है? पक्की मिट्टी होती है, पकी हुई मिट्टी, ठीक है। तो पकी हुई मिट्टी जिसको हम टेराकोटा कहते हैं, तो टेराकोटा का हल देखने को मिला था बनावली से, इसका साक्ष्य प्राप्त होता है। जो के साक्ष्य, इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, जो के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुई है सर्वप्रथम? तो बनावली से प्राप्त हुई है। और सरसों और तिल के ढेर, इसके साक्ष्य भी या ये कहाँ से प्राप्त हुई है? ये भी बनावली से प्राप्त हुई है। तो टेराकोटा का हल या मिट्टी का हल, जो के साक्ष्य और सरसों और तिल के ढेर का साक्ष्य, ये तीन मुख्य साक्ष्य है दोस्तों बनावली के। दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा, वैसे तो बहुत सारे साक्ष्य देखने को मिलते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आपको वही बता रहा हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इतने सारे याद करने की जरूरत नहीं है, जो महत्वपूर्ण है वो मैं आपको यहाँ पे बताने का प्रयास कर रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट जो स्थल है सुरकोटदा। सुरकोटदा इसकी खोज जगपति जोशी द्वारा, नदी है सरस्वती नदी के किनारे स्थित है सुरकोटदा, और वर्तमान स्थल है आपका गुजरात के कच्छ में, गुजरात के कच्छ में। साक्ष्य यहाँ पे एक तो घोड़े की हड्डी और एक तराजू का पलड़ा, ठीक है, मापतोल के लिए तराजू का पलड़ा। देखो बाट का साक्ष्य, मापतोल के लिए बाट का साक्ष्य जो कि न्यूनतम बाट 16 केजी का हुआ करता था, वो हुआ था लोथल गुजरात से वो प्राप्त हुआ था। और उसी प्रकार से तराजू का पलड़ा भी यहाँ पे देखने को मिला है सुरकोटदा, जो कि कच्छ गुजरात में ये क्षेत्र स्थित है, ये स्थल स्थित है, और यहाँ पे घोड़े की हड्डी के साक्ष्य भी देखने को मिलते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट जो स्थल है रोपड़, ये भी आपका, ये रोपड़ स्थल कहाँ है? रूपनगर पंजाब में स्थित है और इसकी खोज बीबी लाल द्वारा की गई। और ये कौन सी नदी के तट पर स्थित है? सतलज नदी के तट पर। अब देखो यहाँ से कौन कौन से साक्ष्य देखने को मिलते हैं, तो मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये बनता है, मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये आपका रोपड़ से प्राप्त होता है। उसके बाद नेक्स्ट जो स्थल है वो है धोलावीरा। इसकी खोज जगपति जोशी द्वारा की गई और इसका उत्खनन जो किया गया था रविंद्र सिंह बिष्ट द्वारा। वर्तमान में अगर बात की जाए तो गुजरात के भचाऊ में ही स्थित है। अब देखो साक्ष्य क्या है यहाँ पे, तो एक तो विश्व का प्राचीनतम स्टेडियम यहाँ पे देखने को मिलता है और नहर और बांध के यहाँ पे साक्ष्य देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों जो महत्वपूर्ण दस ये स्थल थे ये मैंने आपको बता दिए हैं। वैसे इसके बहुत सारे स्थल देखने को मिलते हैं, लेकिन जो विशेषता एग्जाम के व्यू पॉइंट से इंपॉर्टेंट स्थल थे वो मैंने आपको यहाँ पे बताने का प्रयास किया है। तो ये दस के दस स्थल यहाँ से इनसे कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है और इन स्थलों में से कौन-कौन से यहाँ पे साक्ष्य देखने को मिलते हैं वो सारे मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। तो साक्ष्य के व्यू पॉइंट से ये सभी दस स्थल क्या है आपके महत्वपूर्ण है और प्रत्येक स्थलों से कौन से साक्ष्य प्राप्त होते हैं वो आपको विशेष तौर पर याद करने हैं। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि के बारे में, यानी हड़प्पाई लिपि के बारे में, और उसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता की जो प्रमुख विशेषताएं हैं उनको यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो देखो अगर लिपि की बात की जाए, मैं यहाँ पे एक बार आपको इमेज दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे होंगे इमेज, और इसमें क्या देखने को आपको मिल रहा है, कुछ ध्वनियाँ, कुछ भाव या कुछ वस्तुएं देखने को मिल रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है आपकी सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि। अब देखो एक यहाँ पे स्वास्तिक चिन्ह, ये आपको विशेष तौर पर नोट करना है, स्वास्तिक चिन्ह के भी साक्ष्य मिलते हैं। अब यहाँ पे देखो एक ये है, यहाँ पे ये चाकू की तरह है, यानी किसी वस्तु की तरह है, यानी किसी वस्तु के भाव के बारे में बताता है, किसी ध्वनि के बारे में बताता है। तो कुल मिला के अलग अलग दोस्तों यहाँ पे वस्तुओं के सूचक चिन्ह यहाँ पे देखने को मिलते हैं इस लिपि में। तो इसलिए कहा जाता है इसको भाव चित्रात्मक लिपि, यानी किसी वस्तु के बारे में यहाँ पे जानकारी मिलती है और उस वस्तु से हम किसी भाव के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं। यानी अब जैसे देखो यहाँ पे एक चाकू है, ठीक है, तो यहाँ पे हमें चाकू के भाव का पता चल रहा है। उसके बाद यहाँ पे कई और अन्य क्या है, देखो ये तीर की तरह है, यहाँ पे तीर की तरह है, और उसके बाद और क्या है कुछ यहाँ पे पेड़ की तरह है। तो कुल मिला के देखो कई वस्तुओं के सूचक मिलते हैं इस लिपि में, जिससे हमें किसी न किसी भाव का पता चलता है। तो इसलिए इस लिपि को क्या कहा जाता है, भाव चित्रात्मक लिपि भी कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको नोट करना है कि जो लिपि थी ये किस प्रकार की लिपि थी, भाव चित्रात्मक।
साथ ही साथ दोस्तों देखो भाव चित्रात्मक क्यों थी, क्योंकि प्रत्येक जो इसका अक्षर था वो किसी वस्तु या किसी ध्वनि के भाव को प्रकट कर रहा था, उसका जो सूचक था वो मैंने आपको अभी बता दिया है। उसके बाद देखो इसकी जो शैली थी वो थी पहले ये दाएं से बाएं लिखी जाती, ये दायां हो गया तो दाएं से बाएं लिखी जाती, फिर ये बाएं से दाएं लिखी जाती। तो इस प्रकार से ये लिपि देखने को यहाँ पे मिलती है। तो दाएं से बाएं और बाएं से दाएं दाएं, तो ये इसकी क्या है लिखने की शैली थी। और इस लिपि को इसलिए दोस्तों सर्पिलाकार लिपि के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी आपको नोट करना है। देखो ये है ना सर्प के आकार की, दाएं से बाएं फिर बाएं से दाएं, दाएं से बाएं फिर बाएं से दाएं, इस प्रकार से ये लिखी जाती है। तो सर्पिलाकार लिपि। और तीसरा इसको क्या कहा जाता है, गोमूत्रिका लिपि भी कहा जाता है, गोमूत्रिका लिपि। तो ये तीनों पॉइंट आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि थी उसको भावचित्रात्मक लिपि कहा जाता था, क्योंकि उसमें किसी ध्वनि या वस्तु के भाव का सूचक देखने को मिलता है। सर्पिलाकार लिपि इसको कहा जाता है क्योंकि दाएं से बाएं फिर बाएं से दाएं, दाएं से बाएं फिर बाएं से दाएं, और इस प्रकार से एक सर्प के आकार का यहाँ पे सूचक देखने को मिल रहा है, तो इसलिए सर्पिलाकार लिपि भी इसको कहा जाता है। और साथ ही साथ इसको गोमूत्रिका लिपि भी कहा जाता है। और इसकी शैली जो थी वो थी ये दाएं से बाएं लिखी जाती थी, ठीक है। और इसको चित्र लेखा लेखात्मक, क्योंकि इसमें अधिकांशतः चित्र देखने को मिलते हैं। मैंने भी आपको वहाँ पे एक चाकू का चित्र बताया, एक वहाँ पे आ, क्या था वो त्रिशूल के वहाँ पे देखने को मिलते हैं, वहाँ पे एक तीर का चित्र देखने को मिलते हैं। तो चित्रलेखात्मक, चित्रलेखात्मक लिपि, ये सारे पॉइंट आपको नोट करने हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हैं। अगर हम बात करें इस लिपि को पढ़ने का सर्वप्रथम प्रयास किसके द्वारा किया गया था, एल ए वेडल द्वारा, एल ए वेडल द्वारा। लेकिन दोस्तों ये लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है, ठीक है। इस लिपि को अभी कोई पढ़ नहीं सकता है, किसी को ये समझ में नहीं आई है, तो ये लिपि अभी तक पढ़ी नहीं गई है। ये आपको विशेष तौर पर नोट करना है। अब हम थोड़े यहाँ पे जान लेते हैं कुछ प्रमुख विशेषताओं के बारे में। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या क्या थी, यहाँ पे नोट करूंगा और आप स्क्रीन शॉट ले सकते हैं या आप अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। तो नंबर वन, एक तो ये नगरीय, नगरीय क्या थी ये, नगरीय या जिसको हम कहते हैं शहरी, शहरी सभ्यता थी। शहरी सभ्यता का मतलब यहाँ पे देखो, एक तो यहाँ पे सभी जो मकान थे वो पक्के ईंटों के बने हुए थे, यहाँ पे दुर्ग थे, यहाँ पे चनुरों के अलावा सभी जो स्थल थे वहाँ पे क्या थे, प्रत्येक शहर के या प्रत्येक स्थल के चारों ओर दुर्ग बने हुए थे। और नालियाँ दोस्तों यहाँ पे ढकी हुई थी, जो भी घर के बाहर जितनी भी नालियाँ निकलती थी वो सभी प्रॉपर क्या हुई थी, ढकी हुई थी, जिससे क्या पता चलता है कि बिल्कुल यहाँ पे स्वच्छ स्वच्छता का बिल्कुल ध्यान रखा जाता था।
उसका जो सड़कें थी वो पूर्व से पश्चिम दिशा में हुआ करती थी। ये भी आपको नोट करना है कि सड़कें जो थी सिंधु घाटी सभ्यता में वहाँ पे जो सड़कें हुआ करती उसकी दिशा क्या थी, तो पूर्व से पश्चिम वो हुआ करती थी। तो ये तो इसकी कुछ प्रमुख क्या है दोस्तों विशेषताएं हैं, इसलिए इसको नगरीय या शहरी सभ्यता कहा जाता है। अब यहाँ पे जो हम बात करें अगर हम अर्थव्यवस्था की, ये जो सारे मैंने पॉइंट बता दिए हैं कि नगरीय सभ्यता इसको क्यों कहा जाता है, जो उसके साक्ष्य है वो मैंने बता दिया आपको। नगर नालियाँ ढकी हुई थी, सड़कें पूर्व से पश्चिम, और साथ ही साथ मतलब जो मकान बने थे पक्की ईंटों के वो मकान बने होते। प्रत्येक जो स्थल मिला है वहाँ पे चारों ओर दुर्ग देखने को मिलता है। अगर हम अर्थव्यवस्था की बात करें तो कृषि पर, कृषि और व्यापार, देखो यहाँ पे जौ के साक्ष्य मिलते हैं, चावल के साक्ष्य मिलते हैं, कपास के साक्ष्य मिलते हैं। तो कपास यानी यहाँ पे व्यापार अच्छा होता था। मन के और चूड़ियाँ जैसे कालीबंगन जो स्थल देखने को मिलता है वहाँ से क्या प्राप्त होता है, चूड़ियों का कारखाना, यानी यहाँ पे चूड़ियों का व्यापार होता। तो बहुत सारे ऐसे स्थल हैं जो कि प्रमुख स्थल हैं व्यापारिक। तो कालीबंगा से चूड़ियों के साक्ष्य प्राप्त होती हैं, उसी प्रकार से मन के बनाने के साक्ष्य प्राप्त होते हैं कई जगहों से। तो कुल मिला के यहाँ प्रमुख जो अर्थव्यवस्था इनकी चलती थी वो कृषि और व्यापार पर आधारित थी। कृषि के भी कई यहाँ पे साक्ष्य देखने को मिलता है। जब अगर हम बात करेंगे आगे वैदिक सभ्यता की, तो वहाँ पे कृषि और पशुपालन विशेष तौर पर देखने को मिलता है। यहाँ पे पशुपालन का ऐसा कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं होता है। व्यापार इनका विदेशों से होता था। उसके बाद अगर हम बात करें समाज की, तो समाज इनका दोस्तों मातृ सत्तात्मक होता था। मातृका देवी की मूर्ति भी यहाँ पे देखने को मिलती है। तो मातृ सत्तात्मक इनका समाज होता था। और लिपि के बारे में मैंने आपको बता दिया है। और सर्वाधिक जो इनकी मुहरें थी, मुहरें एक सींग वाला जानवर, ये कहाँ से प्राप्त हुई? ये मुहर हड़प्पा से प्राप्त हुई। और जब मैंने आपको हड़प्पा शहर के प्रमुख साक्ष्यों के बारे में बताया, वहां पर मैंने इमेज भी आपको दिखाई थी एक सींग वाले जानवर की। तो यहाँ पे एक सींग वाले जानवर की मुहरें सर्वाधिक देखने को मिलती है। ठीक है, बाकी दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल ये जो सिंधु घाटी सभ्यता, ये बिल्कुल कैसा समाज था, एक शांत प्रिय समाज था। यहाँ पे युद्ध के साक्ष्य कहीं देखने को नहीं मिलते हैं। अब अगर हम बात करें विनाश का कारण इस सभ्यता का, क्योंकि ये इतनी विकसित सभ्यता थी, तो इसका विनाश क्यों हुआ? तो इसके विनाश का जो सबसे बड़ा कारण माना जाता है वो माना जाता है बाढ़। यहाँ पे बाढ़ आई होगी जिसके बाद ये सभ्यता बिल्कुल क्या हो गई, समाप्त हो गई। तो दोस्तों आज हमने आपको सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में डिटेल्स में बता दिया है। एक ही वीडियो में हमने ये सारे टॉपिक कवर करा दिया आपको, जो भी इसके अंतर्गत सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत टॉपिक आते थे और जहां से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट, तब तक के लिए धन्यवाद।